साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल success junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए एमपीपीएससी 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण आपका unit 9 का एक टॉपिक है सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। देखिए यहाँ से किस तरह के प्रश्न आपके एमपीपीएससी के एग्जाम में आएंगे उन सभी प्रश्नों को कवर करेंगे। करंट अफेयर के प्रश्न क्या क्या बन रहे हैं आईसीटी से, उनके बारे में भी आपको बताएंगे, क्योंकि करंट अफेयर के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा करंट अफेयर के प्रश्न ही आपकी परीक्षा में इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, तो सभी प्रश्नों को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। साथ ही साथ आपको बता दें आपके पास सिर्फ और सिर्फ मई मई का समय बचा है, जून में आपका एग्जाम है और हर एक यूनिट की practice set हम आपके लिए लेकर के आ रहे हैं, जिसमें कि आगे बढ़ते हुए आज हम unit 9 का लेकर के आए हैं, कल आपका यूनिट 7 का आया था, उससे पहले राज्य व्यवस्था का भी आया था और उससे पहले भारतीय इतिहास का भी वीडियो हम लेकर के आए थे। तो आपकी प्रैक्टिस के लिए मटेरियल हम लेकर के आ रहे हैं, बस आपको अब प्रैक्टिस करते रहना है। अगर आपको दूसरों से आगे निकलना है और इस बार एमपीपीएससी में सिलेक्शन लेना है तो प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, सिर्फ प्रैक्टिस ही है जो आपको दूसरों से आगे निकाल सकती है। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपको क्या करना है, 1 से लेकर के 10 तक नंबर डाल लेने हैं। जो भी आंसर आपका सही निकल रहा है उसके सामने 1 नंबर देना है, गलत वाले के सामने 0 नंबर देना है। लास्ट में कमेंट करके आपको बताना है कि आपके कितने नंबर आए हैं। साथ ही साथ में जो भी नया फैक्ट आपको हर एक प्रश्न से संबंधित मिलता जा रहा है उसको वहीं पर नोट डाउन करते चलना। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर करंट अफेयर के प्रश्नों को भी हम कवर करेंगे और हर एक प्रश्न के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देते हुए आगे बढ़ेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं, पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए देखिए पहला प्रश्न ही आप कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से है। 5G टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन करने वाली भारत की पहली टेलीकॉम कंपनी कौन सी बन गई है? ऑप्शन ए है एयरटेल, ऑप्शन बी है जियो, ऑप्शन सी है आइडिया, ऑप्शन नंबर डी है बीएसएनएल। चलिए आंसर देख लेते हैं इसका। सही आंसर इसका ए यानी कि भारतीय एयरटेल जो है वो ऐसी पहली कंपनी बन गई है जिसने 5G टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन किया है। आइए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो देखिए भारतीय एयरटेल ने यह घोषणा की है कि वह हैदराबाद शहर में एक वाणिज्यिक नेटवर्क पर पांचवी पीढ़ी यानी 5G सेवा को सफलतापूर्वक प्रदर्शित करने वाली पहली टेलीकॉम कंपनी बन गई है। ठीक है, तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि 5G सेवा को प्रदर्शन करने वाली पहली कौन सी जो कंपनी है, तो आपको याद रखना है भारतीय एयरटेल ने ऐसा दावा किया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर 2 की ओर चलते हैं। साथ ही साथ में आपको बता दें अगर इसका आपको pdf डाउनलोड करना है तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना पड़ेगा, जो जो बड़ी आसानी से आप टेलीग्राम ऐप पर जाइए, वहां पर सर्च कीजिए success junction, आपको देखने को मिल जाएगा और वहां पर आप ज्वाइन कर लीजिए। पुरानी सारी वीडियो और सारी pdf आपको वहां पर देखने को मिल जाएंगी। ठीक है, और अच्छे से आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी। देखिए आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है? ऑप्शन है information and communication tele company, option B है information and communication technology, option C है इंपॉर्टेंट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर यानी कि इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जो है वो आईसीटी का फुल फॉर्म होता है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो आईसीटी का पूर्ण रूप है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जिसे हिंदी में सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी भी कहते हैं। देखिए आईसीटी से तात्पर्य क्या है?
तो आईसी से तात्पर्य उन सभी तकनीकी और सेवाओं से है जो नेटवर्क आधारित निगरानी और नियंत्रण उपकरण, दूरसंचार उपकरण का उपयोग करते हैं। यानी कुल मिलाकर के जो भी आपका नेटवर्क, यानी कि जैसे आपका मोबाइल है तो ये भी आपका आईसीटी का एक पार्ट हो गया, आपका लैपटॉप है वो भी आपका आईसीटी का एक पार्ट हो गया, जो मतलब नेटवर्क के आधार पर काम करते हैं वो सभी कम्युनिकेशन के जो मॉडल होते हैं वो आईसीटी के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर तीन की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीन है, किस आईआईटी ने एक मौजूदा नाइट्रोजन प्लांट को ऑक्सीजन जनरेटर में बदल दिया है? ऑप्शन है IIT Bombay, option B IIT Kharagpur, option C IIT Roorkee या फिर ऑप्शन नंबर डी है आईआईटी कानपुर। और आईआईटी वाले प्रश्न आपकी परीक्षा में देखने को मिलते हैं, क्योंकि इससे पहले जो एमपीपीएससी का एग्जाम हुआ 2019 वाला, उसमें भी आईआईटी के तीन प्रश्न लगभग देखने को मिले थे। ठीक है, तो याद रखिएगा आईआईटी आपको अच्छे से करके जाना है। ठीक है, चलिए आंसर देख लेते हैं कि कौन सी कंपनी ने नाइट्रोजन को ऑक्सीजन में परिवर्तित करने वाला एक जनरेटर विकसित किया है। आइए देखते हैं। आंसर ए यानी आईआईटी बॉम्बे के द्वारा ये जो है निर्माण किया गया है। चलिए देखिए आपको पूरी जानकारी देते हैं। देखिए देखिए आईआईटी बॉम्बे ने अभी हाल ही में नाइट्रोजन प्लांट से ऑक्सीजन जनरेटर में बदलने के लिए नई इकाई की स्थापना की है। उपरोक्त कदम भारत में ऑक्सीजन की कमी को नियंत्रित करने के लिए उठाया गया। जैसा कि आपको पता है यहाँ पर कोविड की सिचुएशन की वजह से सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन की कमी भारत में देखने को मिल रही है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए आईआईटी बॉम्बे ने यह इनिशिएट लॉन्च किया है, यानी कि नाइट्रोजन की मदद से ऑक्सीजन को यहाँ पर बनाया जाएगा, एक जनरेटर यहाँ पर विकसित किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार, एनएसडीसी ने भारत में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किस विश्वविद्यालय के साथ में भागीदारी की है? ऑप्शन है मैसाचुसेट्स प्रौद्योगिकी संस्थान, ऑप्शन बी है Harvard university, option C Stanford university या फिर ऑप्शन नंबर डी है कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर इसका यानी कि कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ में यहाँ पर एनएसडीसी ने समझौता किया है। अब आपको एनएसडीसी का फुल फॉर्म बताएंगे और ये क्या कार्य करती है भारत में वो भी आपको बताने वाले हैं। आइए देखते हैं। देखिए एनएसडीसी जिसका पूर्ण रूप है राष्ट्रीय कौशल विकास निगम, जो कि भारत में कार्य कर रहा है, ने भारत में डिजिटल कौशल प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ में भागीदारी की है। ठीक है, तो एनएसडीसी का फुल फॉर्म भी आप याद रखिएगा, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम है। ठीक है, और इसने जो है कैलिफोर्निया स्टेट यूनिवर्सिटी के साथ में यहाँ पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं कि भारत के युवाओं को जो है डिजिटल साक्षरता प्रदान की जाएगी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर पाँच की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर पाँच है, किस संस्थान में कीटाणु शोधन बॉक्स यूनिसेवर बॉक्स विकसित किया है जिसका उपयोग कोविड नाइन्टीन ट्रांसमिशन को कम करने के लिए किया जा सकता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, क्योंकि ये आपका पहली बात तो आईआईटी से संबंधित है और दूसरा ये कोविड से संबंधित है, तो इसलिए ये और ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा, इसको कहीं नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। IIT Indore, IIT Patna, IIT Roorkee या फिर आईआईटी भुवनेश्वर। चलिए आंसर देखते हैं, फिर आपको पूरी जानकारी देते हैं यूनिसेवर बॉक्स के बारे में। देखिए सही आंसर सी यानी कि आईआईटी रुड़की ने यहाँ पर यूनिसेवर बॉक्स का निर्माण किया है। आइए देखते हैं पूरी जानकारी। देखिए तो भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी रुड़की ने घोषणा की है कि उनके शोधकर्ता की टीम प्रोफेसर सौमित्र सतपति ने एक कीटाणु शोधन बॉक्स यूनिसेवर विकसित किया है, जिसका उपयोग कोविड नाइन्टीन संचरण को कम करने के लिए किया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिए कोविड नाइन्टीन के जो संचरण हो रहा है, जो मतलब फैलाव हो रहा है, उसको कम करने के लिए यूनिसेवर बॉक्स विकसित किया किसने, आईआईटी रुड़की ने, और वहाँ के भी प्रोफेसर सौमित्र सतपति ने जो है इसमें अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर छह की ओर चलते हैं। देखिए प्रश्न नंबर छह भी आपका कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी से है। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू द्वारा लॉन्च किए गए भारत के पहले सोशल मीडिया ऐप का नाम क्या है? ऑप्शन ए है मिलाप, ऑप्शन बी है connect India, option C elements, या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। करंट का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, unit 9 आपका यहाँ पर कवर हो रहा है। आंसर है सी, यानी कि एलिमेंट्स के नाम से भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू जी के द्वारा लॉन्च किया गया है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो देखिए उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने भारत का पहला सोशल मीडिया ऐप लॉन्च किया है, जिसका नाम एलिमेंट्स है। ऐप उपयोगकर्ताओं को मुफ्त वीडियो या ऑडियो कॉल करने और निजी या समूह में चैट करने की अनुमति भी देता है। यह ऐप महत्वाकांक्षी मेक इन इंडिया को पहल को भी बढ़ावा दे रहा है। ठीक है, अब अपने अब मतलब अभी तक हम दूसरों का ऐप यूज़ करते थे, व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, अब हम अपना खुद का ऐप बना रहे हैं, यानी कि भारत आत्मनिर्भर बन रहा है और मेक इन इंडिया को, मेक इन इंडिया जो पहल है भारत की, उसको बढ़ावा मिल रहा है। ठीक है, तो बस आपको याद रखना है कि कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है, तो एलिमेंट्स ऐप लॉन्च किया, किसने लिए, किसने लॉन्च किया है, तो उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा लॉन्च किया गया। महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपकी परीक्षा में पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने उन दोस्तों के पास में जिनको पता नहीं है कि किस तरह के प्रश्न unit 9 से इस बार आपसे पूछे जाने वाले हैं। ठीक है, देखिए किस कंपनी ने भारत में अपने पहले ब्रांड अभियान इट्स बिटवीन यू को लॉन्च किया है? ऑप्शन ए फेसबुक, ऑप्शन बी है WhatsApp, option C Snapchat, option number D है इंस्टाग्राम। ये भी आपका कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का प्रश्न है। तो देखिए किसने यहाँ पर लॉन्च किया है एक इनिशिएट इट्स बिटवीन यू. चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि व्हाट्सएप ने यहाँ पर लॉन्च किया है इट्स बिटवीन यू. क्या है ये, आइए देखते हैं। तो मैसेजिंग की दिग्गज कंपनी व्हाट्सएप ने शनिवार को कहा कि उसने भारत में अपना पहला ब्रांड अभियान इट्स बिटवीन यू को लॉन्च किया है, जिसमें भारतीय अपने निकटतम संबंधों में व्हाट्सएप पर रोजाना संवाद कर सकते हैं। यानी कि ये इनक्रिप्टेड होगा। इनक्रिप्टेड का मतलब है कि केवल आप और सामने वाला दो ही लोग उस मैसेज को पढ़ सकते हैं, कोई और नहीं पढ़ सकता है। ठीक है, तो ये मैसेजिंग कंपनी व्हाट्सएप ने यहाँ पर नया इनिशिएट लॉन्च किया है इट्स बिटवीन यू. और मैसेजिंग कंपनी व्हाट्सएप जो है वो अभी हाल ही में चर्चा में रही है। ठीक है, अपने कुछ मतलब कि जैसे यहाँ पर चेंजमेंट किए हैं उसकी वजह से, इसलिए ये प्रश्न महत्वपूर्ण हो जाएगा आपकी परीक्षा की दृष्टि से। ठीक है, और ये सारे के सारे करंट अफेयर के भी प्रश्न हैं, यानी कि आपके अन्य परीक्षाओं में भी आपके इस्तेमाल में आ सकते हैं। जैसे कि आप अगर एसएससी सीजीएल दे रहे हैं, आगे चल करके एमपीएसआई देंगे तो उसमें भी आपके काम में ये आने वाला है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ की बात करते हैं।
देखिए, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने एक virtual class mobile master ji विकसित किया है? ऑप्शन ए है IIT Kanpur, option B IIT Bhubaneswar, option C IIT Mandi या फिर ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए किस संस्थान ने यहाँ पर मोबाइल मास्टर जी विकसित किया है? चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर ए यानी कि आईआईटी कानपुर ने यहाँ पर मोबाइल मास्टर जी विकसित किया। अब ये क्या है, किस यूज में आएगा, वो सारी जानकारी आइए आपको देते हैं। देखिए, तो आईआईटी कानपुर ने एक आभासी कक्षा सहायता मोबाइल मास्टर जी विकसित किया, यानी कि एक वर्चुअल क्लास सिस्टम है मोबाइल मास्टर जी। यह कक्षा से घर शिक्षण सेटअप है जो छात्रों को स्मार्टफोन का उपयोग करते हुए शिक्षकों के लेक्चर, निर्देशों आदि को रिकॉर्ड करने में सक्षम बनाता है। यानी कि एक मोबाइल मास्टर जी ऐप है जिसकी मदद से आप वहां पर अपना जो है रजिस्ट्रेशन कराइए और आपका जो भी स्कूल जहाँ पर भी चल रहा है तो वहाँ से स्कूल के लेक्चर आप सीधे अपने मोबाइल में मतलब रिकॉर्ड कर सकते हैं और आसानी से कहीं भी बैठ करके पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो कोविड की वजह से ये सारे इनिशिएट लॉन्च किए जा रहे हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा ये आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा, मोबाइल मास्टर जी आईआईटी कानपुर, याद रखिएगा। चलिए प्रश्न नंबर नौ की ओर बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर नौ क्या है, तो ड्रोन के उपयोग से रेगिस्तानी टिड्डियों को नियंत्रित करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है? information technology आईटी का यह प्रश्न है। ऑप्शन ए है चीन, ऑप्शन बी है पाकिस्तान, ऑप्शन सी है बांग्लादेश, ऑप्शन नंबर डी है भारत। तो चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर डी, ऐसा काम भारत ही कर सकता है। ठीक है, तो भारत ने यहाँ पर लॉन्च किया है ड्रोन और ड्रोन की मदद से टिड्डियों को कंट्रोल में कर लिया है। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। देखिए, तो देखिए मेक इन इंडिया पहल के तहत कृषि सहयोग और किसान कल्याण विभाग ने टिड्डी नियंत्रण के लिए एक वाहन mounted ultra low volume sprayer विकसित किया है। भारत दुनिया का ऐसा पहला देश है जिसने ड्रोन का उपयोग करते हुए रेगिस्तानी टिड्डियों पर नियंत्रण प्राप्त किया है। तो क्या करता है कि ड्रोन में जो है अपना एक स्प्रेयर वहां पर फिट कर दिया, ठीक है, और फिर छिड़काव कर देता है टिड्डियों के ऊपर, फिर टिड्डियां ऊपर से सीधे नीचे जमीन पर, ठीक है। और ऐसा करने वाला भारत विश्व का पहला देश बन गया। तो विश्व का पहला देश बना है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर दस की ओर बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न नंबर दस है, निम्नलिखित में से किसने भारत की पहली ऑडियो सेवा सुनो लॉन्च की है? एस यू एन ओ लॉन्च की है। ऑप्शन है नेटफ्लिक्स, ऑप्शन बी है ऑडिबल, ऑप्शन सी है गूगल, ऑप्शन नंबर डी है फेसबुक। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी यानी कि ऑडिबल नाम की जो सेवा है उसने भारत में अपनी पहली ऑडियो सेवा सुनो लॉन्च की है, एस यू एन ओ। चलिए पूरी जानकारी आपको देते हैं कि ऑडिबल किससे कनेक्टेड है। देखिए चलिए आंसर देख लेते हैं। देखिए ई कॉमर्स की दिग्गज कंपनी अमेजन, एक अमेजन का हिस्सा है ऑडिबल, याद रखिएगा ऑडिबल जो है वो अमेजन कंपनी का हिस्सा है। ऑडिबल जिसने भारत में पहली ऑडियो सेवा सुनो लॉन्च की है, इसका पूरा नाम क्या है? तो ऑडिबल सुनो इस सेवा का पूरा नाम है। यह हिंदी और अंग्रेजी में मूल ऑडियो मनोरंजन के सैकड़ों घंटे तक मुफ्त सुविधा उपलब्ध कराता है। यानी कि कुल मिलाकर के आपको हिंदी और इंग्लिश जो भी गाने वगैरह हैं वो आपको फ्री में उपलब्ध कराएगा ऑडिबल सुनो। और आपसे पूछा जा सकता है, आपका जो ई कॉमर्स वाले में प्रश्न बन सकता है कि ऑडिबल सुनो किस कंपनी का एक हिस्सा है, तो अमेजन का एक हिस्सा है ऑडिबल सुनो। ठीक है, आपको याद रखना है। देखिए चलिए अब यहाँ पर आपको बता दें कि जो आपका यूनिट एट है, जिसमें आपके करंट अफेयर के प्रश्न पूछे जाते हैं, एमपी करंट अफेयर के प्रश्न पूछे जाते हैं, स्पोर्ट्स के प्रश्न पूछे जाते हैं, उसके लिए हम रोज़ सुबह साढ़े सात बजे एक वीडियो लेकर के आते हैं जो है करंट अफेयर्स के नाम से। आज भी हमने उसको अपलोड किया है आठ मई करंट अफेयर, जो कि आपका थंबनेल जो है उस वीडियो का यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम आपको एमपी करंट अफेयर के पांच प्रश्न, करंट अफेयर जो राष्ट्रीय करंट अफेयर, अंतर्राष्ट्रीय करंट अफेयर उसके दस प्रश्न, स्टैटिक जीके के पांच प्रश्न और रिवीजन पांच प्रश्न है, पिछले जो रिवीजन है उसका पांच प्रश्न आपको लेकर के आते हैं और हर एक प्रश्न के बारे में आपको डिटेल में जानकारी देते हैं। वो वीडियो बिल्कुल मतलब एनिमेशन वाली होती है, एनिमेशन भी दिखेगा आपको, फोटो भी दिखेगा, सारी चीज़ें आपको दिखाई देती हैं और फुल डिटेल में जानकारी होती है। तो उस वीडियो को देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपका यूनिट एट वहाँ से बिल्कुल क्लियर, क्रिस्टल क्लियर होता हुआ चलेगा, ठीक है। उसका भी pdf आपको टेलीग्राम पर देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो बहुत महत्वपूर्ण है ये वाली वीडियो जो सुबह साढ़े सात बजे आती है, उसको देखना बिल्कुल मत भूलिएगा, आपके सभी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण, ठीक है। और लोगों के पास भी शेयर भी कीजिएगा, ठीक है, शेयर कर दिया कीजिए भाई यार, इतनी मेहनत कर रहे हैं यार, इतना तो कर सकते हो आप, है ना। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डेली ऐसा practice set लेकर के आते रहते हैं। और करंट अफेयर वाली ये वीडियो देखना मत भूलिएगा, आज उसमें बहुत अच्छी चीज़ें आपके लिए एमपी करंट अफेयर से संबंधित योजनाएं वगैरह जो हैं वो उसमें कराई गई, ठीक है। तो जल्द ही मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। आगे बढ़ते रहिए और प्रैक्टिस करते रहिए।